साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। साध संगत जी, जीवन में प्रेम से किसी को भी जीता जा सकता है। कहा जाता है कि प्रेम के सामने तो ईश्वर भी झुक जाते हैं, इसीलिए सभी को प्रेम के बोल ही बोलने चाहिए। और आज की साखी का विषय यही है। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, पुरानी बात है। एक गांव में एक मजदूर रहा करता था जिसका नाम था किशन। किशन के परिवार में कोई नहीं था। वो दिन भर अकेला मेहनत करता रहता था। किशन दिल का बहुत ही दयालु और कर्मों का भी बहुत ही अच्छा था। किशन मजदूर था, इसीलिए उसे उसका भोजन मजदूरी के बाद ही मिलता था। किशन के परिवार में कोई भी नहीं था, इसीलिए किशन अपनी आजीविका से संतुष्ट था। एक बार की बात है कि किशन को एक छोटा सा बछड़ा मिल गया। किशन ने उस बछड़े को खुशी से पाल लिया। उसने सोचा कि आज तक वो अकेला था, अब वो इस बछड़े को अपने बेटे की तरह पालेगा। किशन का दिन उसके बछड़े से ही शुरू हो जाता और उसी पर ही खत्म होता। वो रात दिन उस बछड़े की सेवा करता और उसी से ही अपने मन की हर एक बात करता। अब कुछ समय के बाद वो बछड़ा बैल बन गया। साध संगत जी, उस बछड़े की जो सेवा किशन ने की थी उससे वो बहुत ही सुंदर और बलशाली बैल बन गया था। और गांव के सभी लोग किशन के बैल की ही बातें किया करते थे। किशन के गांव में बैलों की भरमार थी, पर किशन का बैल उन सब में से सबसे अलग था। दूर दूर से लोग उस बैल को देखने आते थे और किशन भी उस बैल को अपने बेटे की तरह ही प्यार किया करता था। साध संगत जी, किशन भला खुद भूखे पेट सो जाता था, लेकिन वो उस बैल को कभी भी भूखे पेट नहीं सोने देता था। एक दिन की बात है कि किशन के स्वप्न में भगवान शिव का नंदी बैल आया और उसने किशन को कहा कि किशन, तुम एक निस्वार्थ सेवक हो। तुमने खुद की तकलीफ को छोड़कर अपने बैल की खूब सेवा की, इसीलिए मैं तुम्हारे बैल को बोलने की शक्ति दे रहा हूँ। अब इतना सुनते ही किशन जाग गया और अपने बैल के पास गया। किशन ने अपने बैल को सहलाया और मुस्कुराया और सोचने लगा कि भला एक बैल कैसे बोल सकता है। तभी अचानक से आवाज़ आई कि बाबा, आपने मेरा ध्यान एक पुत्र की तरह रखा है और मैं आपका आभारी हूँ। अब मैं भी आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ।
ये बात सुनकर किशन घबरा गया। उसने खुद को संभाला और तुरंत ही अपने बैल को गले से लगा लिया। उसी समय से किशन अपने बैल को नंदी कहकर बुलाने लगा। साध संगत जी, किशन दिन भर काम करके आता और फिर घर आकर नंदी से बातें करता। गरीबी की मार बहुत थी। नंदी को तो किशन भर पेट देता था, लेकिन वो खुद भूखा सो जाता था और ये बात नंदी को अच्छी नहीं लगी। नंदी ने किशन से कहा कि वो नगर के सेठ के पास जाए और शर्त रखे कि उसका बैल नंदी सौ गाड़ियां खींच सकता है और शर्त के रूप में सेठ से एक हजार मोहरें ले लेना। अब किशन ने अपने बैल नंदी को कहा, तू पागल हो गया है, भला कोई बैल सौ गाड़ियां कैसे खींच सकता है? मैं अपने जीवन से बहुत खुश हूँ, मुझे ये नहीं करना। लेकिन अपने बैल नंदी के बार बार आग्रह करने पर किशन को उसकी बात माननी पड़ी। अब एक दिन की बात है कि डरते डरते किशन सेठ दीनदयाल के घर पर पहुंच गया। दीनदयाल ने किशन से उसके आने का कारण पूछा तो किशन ने शर्त के बारे में कहा। वो सेठ दीनदयाल जोर जोर से हंसने लगा और कहने लगा कि किशन, बैल के साथ रहकर क्या तुम्हारी मति भी बैल जैसी हो गई है? अगर शर्त हार गए तो एक हजार मोहरों के लिए तुम्हें अपनी झोपड़ी तक बेचनी पड़ेगी। ये सुनकर किशन और ज़्यादा डर गया। लेकिन साध संगत जी, किशन अब भी अपनी बात पर अड़ा था। आखिरकार शर्त का तय दिन आ गया और सेठ दीनदयाल ने पूरे गांव में ढोल पिटवाकर इस प्रतियोगिता के बारे में गांव वालों को खबर दे दी और सभी को ये अद्भुत नज़ारा देखने के लिए बुलाया। सभी ये खबर सुनने के बाद किशन का मजाक बनाने लगे और कहने लगे कि ये शर्त तो किशन ही हारेगा। ये सब सुनकर किशन को और ज़्यादा डर लगने लगा और किशन को अपने बैल नंदी से घृणा होने लगी और किशन नंदी को कोसने लगा, बार बार उसे दोषी कहता और कहने लगा कि कहाँ मैंने इस बैल को पाल लिया, मेरी अच्छी भली कट रही थी, इस बैल की वजह से मेरे सर से छत भी चली जाएगी और लोगों की थू थू होगी वो अलग। अब किशन को नंदी बिल्कुल भी रास नहीं आ रहा था। अब सौ माल से भरी हुई गाड़ियों के आगे नंदी को जोता गया और गाड़ी पर खुद किशन बैठा। सभी गांव वाले ये नज़ारा देखकर हंस रहे थे और किशन को बुरा भला कह रहे थे।
किशन ने नंदी से कहा कि देख, तेरे कारण मुझे कितना शर्मिंदा होना पड़ रहा है। मैंने तुझे बेटे की तरह पाला था और तूने मुझे सड़क पर लाने का काम किया। अब किशन के ऐसे घृणित शब्दों के कारण नंदी को गुस्सा आया और उसने ठान लिया कि वो एक भी कदम आगे नहीं बढ़ाएगा और इस तरह किशन शर्त हार गया। सभी गांव के लोगों ने किशन का मजाक उड़ाया और किशन को अपनी झोपड़ी भी सेठ दीनदयाल को देनी पड़ी। अब किशन नंदी के साथ मंदिर के बाहर पड़ा हुआ था और नंदी के सामने रो रो कर उसे कोस रहा था। उसकी बातें सुनकर नंदी से रहा नहीं गया और उसने किशन को कहा कि ये सब तुम्हारे कारण हुआ। ये सुनकर किशन चौंक गया। उसने गुस्से में पूछ लिया कि मैंने क्या किया? तब नंदी ने कहा कि तुम्हारे प्रेम के बोल के कारण ही भगवान ने मुझे बोलने की शक्ति दी और मैंने तुम्हारे लिए ये सब करने की सोची, लेकिन तुम उल्टा मुझे ही कोसने लगे और मुझे भला बुरा कहने लगे। तब मैंने ठानी कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं करूँगा, लेकिन अब मैं तुमसे फिर कहता हूँ कि मैं सौ गाड़ियाँ खींच सकता हूँ। तुम जाकर फिर से शर्त लगाओ और इस बार अपनी झोपड़ी और एक हज़ार मोहरों की शर्त लगाना। अब अपने बैल नंदी की बात सुनकर किशन वो ही करता है। फिर से शर्त के अनुसार सौ गाड़ियां तैयार करके उस पर नंदी को जोता जाता है और फिर से उस पर किशन बैठता है और प्यार से नंदी को सहलाकर उसे गाड़ियां खींचने के लिए कहता है और इस बार नंदी ये कर दिखाता है, जिसे देखकर सब हैरान हो जाते हैं और किशन शर्त जीत जाता है और सेठ दीनदयाल किशन को उसकी झोपड़ी और एक हज़ार मोहरें देता है। किशन केवल अपने प्रेम के मीठे बोल की वजह से ही इस शर्त को जीत पाया। साध संगत जी, जीवन में प्रेम से हम किसी को भी जीत सकते हैं और कहा जाता है कि प्रेम के सामने तो ईश्वर खुद भी झुक जाते हैं, इसीलिए सभी को प्रेम के बोल ही बोलने चाहिए। अगर ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार।